आज है संडे और हम लोग जा रहें शॉपिंग के लिए वेजी टेवल्स फिश ये सारे शॉपिंग करके लाएंगे तो चलिए हम लोग अपना सी लगीं का नजारा देखते देखते चाते हैं आजा देखते लोग भीश ये सारे शॉपिंग के? गपकिंट कर दो कर लो शेडि़ बस्टार के लुड़ास कर दो कर दो कर दो कि अबबना! हाई फ्रेंज हम वापस आ गया है और क्या फिश लेके आई हूं वह दिखाती हूं यह है रूई मच्छ और यह है मॉटन 500 ग्रम लेके आई हूं और फिश का एक भी लेके आई हूं थोड़ा सा इसको बहुत जदा लेट हो गया तो मैंने फिश फ्राय कर रहे हूं मैं इसमें मस्टर्ड ओयल और कलन जी देखें कि मैंने फिश को थोड़ा प्राय कर लिया गौल्डेन होने तक इसमें मैं अभी डाल लियूं है तर्मरीक और सॉल्ट अभी मैं इसमें जो पेस्ट जालने वाली हूं वो है सर्सो और लसुन और मिर्च एक साथ मैंने ग्रैंडर में पीस लिया है और इसमें डालने वाली है इसको बोलते है शोर सो माच यही मैं आचसे बनाओंगी कि मैं अभी इसमें थोड़ा सा पाणी एट कर रही हूँ उसके बाद आप जितना ग्रेवी चाहिए उसे बना सकते है पतला भी बना सकते है बहुत टेस्टी बनता है मैं इसे थोड़ा पतला बनाऊंगी और इसमें मैंने हरी मिर्च दे दिया है 2-4 क्योंकि मैंने पेस्ट में भी दाला था 4-5 इसलिए दे रही हूं और थोड़ा पानी भी दे रह प्रेंस अभी मैं इसमें बनाऊंगी कठल की सबजी तो मैंने इसमें मस्टर्ड ओयल जीरा और तेज़ पता दे दिया है अब मैं इसमें अनियन प्राइए कर लोंगी गोल्डेन होने तर अब मैं इसमें देऊंगी थोड़ा सा नमक और हल्दी ताकि मस्टर्ड नियुआए अब मैं इसमें देऊंगी थोड़ा सा नमक और हल्दी अब मैं इसमें डाल दूँगी जिंजर और गार्लिक का पेस्ट आप जिंजर और गार्लिक थोड़ा फ्राई हो जाए उसके बाद मैं इसमें डालूंगी अनियन और रेट चिली का जो पेस्ट मैंने बना के रखा अलग से वह अब मैं डालूंगी तो मैंने कठल को दो सीटी लगा के आलू के साथ उबाल लिया है तो वह मैं अभी एट कर दूंगी कठल को अच्छी तरह से मसालों के साथ मिक्स करें अच्छे से उसको फ्राई करने के बाद उसमें एक कप दही डाले मैंने भूल गया दिखाने के लिए मैंने दही भी डाला एक कप और उसमें मैं एड़ कर रही हूं थोड़ा सा स्टॉक वेजिटेबल स्टॉक जो मैंने बना के रखा था वही मैं अभी इसमें एड़ कर रहे हूं तो यह उबाल आ जाए और 10-20 मिनिट्स में यह रेडी हो जाएगा प्रेंज तो मैं अभी करेला फ्राइ कर दूंगी मस्टर्ड ओयल दिया है उसमें मैं करेला दे रही हूं अभी उससे फ्राइ करूंगी सिंपल करूंगी उल्ली सॉल्ट और टर्मरी के साथ थोड़ा सा क्रंची होगा थोड़ा सा नारम भी होगा कि बिल्कुल इसी तरह से मैं अभी निकाल लोंगी मैं आम का अचार बना रही हूं यह दुछरे दिल दिखाऊंगी यह सिंपल तरीके से अचार बना रही हूं दुसरे किसी दिल दिखाऊंगी क्या बना रही हो और छोत की puntos fichann 주stäu कि बना रा रियों अधिने गुससे हो ऑँ कि या बना रियों दूम ंहीजा बना हुआ जू से बना रही हो तुम जाए बनारी अचाएब नारी यउ यह उट भी एंचीनि और ले चय हों मुझी सब्स्रों कि बना बना रियोरम इसक्ष् देखो उखुद के हाथ से चाय बनाने से कितना गुश्चा इतना सारा चीनी क्यों डाल रही हो देखो तो तुम्हारा चाय क्या चाय बना रही हो आज का चाय चाय नहीं यह मिठाई बनेगा है ना चाय नहीं बनेगा मिठाई बनेगा चाहे को तो देख के बहुत ही अच्छा लग रहा है, पीने में भी बहुत अच्छा लगेगा, बहुत ही अच्छा चाह बनाया लग रहा है ती है चोपिध और शेको डो के एक है। अमा के एक चुदिवी आजने लो परसे पाने दोर हम जोगए जगे लोगे बनित करत क्विछी कि हैं वग लुपक्वारी जएंग का जए लोगे लोगे जए इननत करत कमाा हैं कि एंटना तक का जएवारी तक अबस्टाना सन्गे पार वेश़ जड़े लोगे लोगे अप्टरित हैं प्रक्सानि झाल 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 चुप? जुप?